आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कैसे काम कर रहा है, Deep Fake क्या कर सकता है और कितना बड़ा संकट पैदा कर सकता है।
Deep Fake का मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई के जरिए डिजिटल मीडिया में हेर फेर करना, जो आज के संदर्भ में बहुत ही महत्वपूर्ण और घातक चुनौती है जो हम सब के सामने आ खड़ी है। इसका मुख्य कारण ये है कि ये वो टेक्नोलॉजी है जो आम लोगों के हाथों तक आ गई है। पहले ऐसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल साइबर क्रिमिनल किया करते थे। अब जब ये टेक्नोलॉजी आम लोगों के हाथों तक आ गई है तो आम व्यक्ति भी कभी न कभी साइबर अपराध को अंजाम दे देता है। जब ऐसी टेक्नोलॉजी आपको प्रोत्साहित करती है कि आप गलत कर लीजिए तो लोग कहीं न कहीं ऐसी घटनाओं को अंजाम दे ही देते हैं। ताज़ा मामला राजधानी रांची के एक नामी शिक्षण स्थान से आया है, जहां आठ लड़कियों की तस्वीर Deep Fake के जरिए न्यूड वीडियो बनाकर उसे इंस्टाग्राम जैसे सोशल मीडिया पर वायरल करने वाले हैवान को रांची पुलिस ने बिहार के मुजफ्फरपुर से गिरफ्तार कर लिया है। रांची पुलिस ने इस कार्रवाई को बेहद गुप्त तरीके से अंजाम दिया है, जिसके बाद आरोपी गिरफ्त में आ पाया। दो दिन पूर्व रांची के सिटी एसपी राजकुमार मेहता के पास कुछ नाबालिग लड़कियां मिलने पहुंची थीं। उनकी उम्र 16 से 17 साल के बीच थी। सभी भीतर से काफी डरी हुई थीं और किसी अनजान भय से भयभीत थीं। मामले की गंभीरता को समझते हुए सिटी एसपी ने उन्हें सारी बात बताने को कहा। इसके बाद जो कुछ भी सामने आया वह बेहद चौंकाने वाला था। नाबालिग लड़कियों ने बताया कि एक युवक ने उनके जैसी आठ लड़कियों की Deep Fake फोटो बनाकर उससे न्यूड वीडियो लगा दिया है। वह व्यक्ति उस वीडियो को सोशल साइट्स पर अपलोड भी कर रहा है। मामले की जानकारी मिलने के बाद रांची के सिटी एसपी ने आनन फानन में साइबर टीम के साथ आरोपी के खिलाफ जानकारी जुटाना शुरू किया ताकि उसे गिरफ्तार किया जा सके।
बिल्कुल, सबसे पहले लड़की से दोस्ती करते हैं, लड़की को गुड फेथ में लेते हैं और उन लड़कियों से दूसरी लड़कियों की फोटोज जो उनकी सहेलियां हैं उनको उनका फोटो वो डिमांड करते हैं। बाद में जिस लड़की से दोस्ती करते हैं उनकी फोटोज को भी न्यूड करके उनको भी ब्लैकमेल करने का काम इनके द्वारा किया जाता था।
रांची के सिटी एसपी राजकुमार मेहता ने बताया कि गिरफ्तार विवेक एक शातिर अपराधी है। विवेक ने सबसे पहले सोशल मीडिया पर अपने आप को अमीर बताते हुए अपनी एक प्रोफाइल क्रिएट की थी। उसे प्रोफाइल के आधार पर ही उसने रांची की एक लड़की के साथ दोस्ती की और फिर उसे अपने जाल में फंसाकर उसकी नग्न तस्वीर हासिल कर ली। इसके बाद विवेक ने उसे लड़की को ब्लैकमेल करना शुरू किया। वह इस लड़की से उसकी दोस्तों के न्यूड फोटो मंगाया करता था और फिर उन्हें Deep Fake फोटो के जरिए न्यूड वीडियो में जोड़कर उसे वायरल कर देता था। आजकल जितने भी बड़े सेलिब्रिटी हैं उनके Deep Fake वीडियो बन रहे हैं, वो चाहे रश्मिका मंदाना हो, कैटरीना कैफ हो, काजोल हो या फिर वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही क्यों ना हो।
आज हर व्यक्ति के Deep Fake बनाने की क्षमता पब्लिक डोमेन में उपलब्ध है और उसका अब लगातार दुरुपयोग होगा। लोगों की मानसिक शांति भंग होगी और ये भी प्रयास किया जाएगा कि इस Deep Fake के माध्यम से भारत की जो चुनाव प्रक्रिया है उसको बेपटरी किया जा सके, चुनाव के नतीजों को भी प्रभावित किया जा सके। इसलिए Deep Fake बड़ा खतरा है और जितनी जल्दी में इस चुनौती से पार पा लें, एक राष्ट्र के तौर पर ये बहुत ही अच्छा होगा।